प्रश्न बारह, यदि किसी लंब वृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल अड़तीस दशमलव पाँच वर्ग सेंटीमीटर और ऊंचाई चौरासी सेंटीमीटर हो तो बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। प्रश्न बारह, तो क्या दिया हुआ है? लंबवृत्तीय बेलन का आधार का क्षेत्रफल दिया हुआ है। तो देखिए लिखेंगे यहाँ पे बेलन का, बेलन के आधार का क्षेत्रफल बराबर कितना दिया हुआ है? अड़तीस दशमलव पाँच वर्ग सेंटीमीटर, अड़तीस दशमलव पाँच वर्ग सेंटीमीटर ये दिया हुआ है। तो हम जानते हैं कि बेलन के आधार जो होता है वृत्त के जैसा होता है, तो वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर। तो पाई आर स्क्वायर बराबर लिख लेंगे अड़तीस दशमलव पाँच वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है, ये लिख लेंगे। अब पाई का मान क्या होता है? बाईस बटा सात, तो बाईस बटा सात आर स्क्वायर बराबर अड़तीस दशमलव पाँच। तो इससे हम पहले त्रिज्या निकाल लेंगे, यानी आर निकाल लेंगे। तो आर स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा? अड़तीस दशमलव पाँच गुना सात बटा बाईस, ठीक है, अड़तीस दशमलव पाँच गुना सात बटा बाईस। तो आर बराबर, तो आर बराबर हो जाएगा अंडर रूट अड़तीस दशमलव पाँच गुना सात बटा बाईस। तो वर्ग में है बायां तरफ, तो दायां तरफ अंडर रूट में हो जाएगा। अब देखिए इसको गुना करेंगे तो अड़तीस दशमलव पाँच को बाईस से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा? एक बार में लगाएंगे, आठ में से दो गया छः, तीन में से दो गया एक, पाँच उतरेगा तो यहाँ पे दशमलव देंगे तो बाईस सत्ते, बाईस सत्ते लगाएंगे, सात दूना चौदह, सात दूना चौदह एक पंद्रह, पाँच में से चार गया एक, छः में से पाँच गया एक। अब दशमलव दिया हुआ है तो एक शून्य हम दे सकते हैं, तो बाईस पचे यानी एक दशमलव सात पाँच आ गया, ठीक है, बाईस से भाग देने पे। अब एक दशमलव सात पाँच तो लिख लेंगे एक दशमलव सात पाँच गुना सात अंडर रूट, ठीक है। अब इसको गुना करते हैं तो सात पचे पैंतीस, हाथ में रहा तीन, सात सत्ते उनचास, तीन बावन, हाथ में रहा पाँच, सात पाँच बारह, यानी बारह दशमलव दो पाँच आ जाएगा।
अंडर रूट तो बारह दशमलव दो पाँच, इक्कीस का इसका वर्गमूल हो जाएगा तीन दशमलव पाँच, यानी आर बराबर आ गया साढ़े तीन सेंटीमीटर, यानी तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। देखिए एक हज़ार दो सौ पच्चीस का वर्गमूल होता है पैंतीस, बस बीच में दशमलव है तो यहाँ भी दशमलव दे देंगे बीच में, क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक है तो यहाँ पे दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए क्योंकि गुना हो रहा है। तीन दशमलव पाँच गुना तीन दशमलव पाँच करेंगे तो क्या आ जाएगा बारह दशमलव दो पाँच। ठीक है, तो त्रिज्या निकल चुका है। अब क्या निकालना है हमें, तो बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालना है। तो देखिए लिखेंगे वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, सूत्र क्या होता है, टू पाई आर एच। ठीक है, यानी दो गुना पाई का मान बाईस बटा सात, आर कितना आया है तीन दशमलव पाँच, तो तीन दशमलव पाँच लिख लेंगे। ऊंचाई कितना दिया हुआ है, तो ऊंचाई है चौरासी सेंटीमीटर, तो यहाँ पे लिख लेंगे चौरासी। ठीक है, सब सेंटीमीटर में है इसीलिए वर्ग सेंटीमीटर में आएगा। तो देखिए साढ़े तीन से सात दो बार में कट जाएगा, क्योंकि तीन दशमलव पाँच सात का आधा होता है, तो तीन दशमलव पाँच से सात दो बार में कट गया, दो से दो कट गया। बाईस गुना चौरासी कर देंगे तो कितना आ जाएगा, बाईस चौक अट्ठासी, बाईस अठी एक सौ छिहत्तर, एक सौ छिहत्तर और आठ कितना हो जाएगा एक सौ चौरासी, तो यहाँ पे लिख देंगे एक सौ चौरासी, यानी एक हज़ार आठ सौ अड़तालीस वर्ग सेंटीमीटर आ जाएगा वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो इस तरह से इसको हल करेंगे। प्रश्न तेरह का ए, एक बेलन का आयतन पाँच हज़ार सात सौ बीस घन सेंटीमीटर है और व्यास बीस सेंटीमीटर है, तो इसकी ऊंचाई मालूम कीजिए। प्रश्न तेरह का ए, तो प्रश्न तेरह का ए में लिखेंगे बेलन का, बेलन का त्रिज्या निकाल लेंगे पहले। तो बेलन का त्रिज्या यानी आर, तो त्रिज्या को आर से लिखते हैं तो कितना आ जाएगा, तो बेलन का व्यास दिया हुआ है बीस सेंटीमीटर, यानी त्रिज्या हो जाएगा बीस बटा दो यानी दस सेंटीमीटर।
ठीक है, त्रिज्या कितना हो गया? दस सेंटीमीटर बेलन का दिया हुआ है, व्यास दिया हुआ है तो व्यास का आधा होता है त्रिज्या, तो लिख लेंगे। अब दिया हुआ है बेलन का आयतन, बेलन का आयतन कितना दिया हुआ है? पाँच हज़ार सात सौ बीस, पाँच हज़ार सात सौ बीस घन सेंटीमीटर, यानी सेंटीमीटर का घात तीन। ठीक है, अब बेलन का आयतन का सूत्र होता है pi r square h, pi r square h. तो पाई आर स्क्वायर एच बराबर दिया हुआ है पाँच हज़ार सात सौ बीस घन सेंटीमीटर, ये दिया हुआ है। ठीक है, तो देखिए पाई का मान क्या होता है? बाईस बटा सात, पाई का मान बाईस बटा सात, त्रिज्या हम लेके आ गए हैं दस, तो लिख लेंगे दस का वर्ग, आर की जगह पे दस लिखेंगे। ऊंचाई पूछ रहा है यानी एच हमें निकालना है, तो एच को एच ही रहने देंगे और यहाँ पे लिख लेंगे पाँच हज़ार सात सौ बीस। तो देखिए एच बराबर क्या हो जाएगा? एच बराबर हो जाएगा पाँच हज़ार सात सौ बीस गुना सात बटा बाईस गुना दस गुना दस। देखिए दस का वर्ग है तो दस गुना दस लिख सकते हैं, सात भागा में है तो सात गुना में हो जाएगा और बाईस गुना दस का घात दो भागा में हो जाएगा। ठीक है, एक शून्य से एक शून्य काट देंगे, बाईस से कट रहा है कितना बार में? बाईस दूनी चौवालीस, चौवालीस दस चौवन और तीन, यानी तेरह इधर जाएगा तो एक सौ बत्तीस, तो एक सौ बत्तीस कितना बार में आएगा? छः, छः दूनी बारह, छः दूनी बारह एक तेरह, यानी छः बार में, तो ये कट जाएगा। बाईस दूनी चौवालीस और छः बार में, यानी छब्बीस बार में कट गया। ठीक है, कितना बार में कट जाएगा? छब्बीस बार में। अब देखिए दस से, तो देखिए दस यहाँ पे बच गया है, दस हम नहीं काटेंगे। ठीक है, तो छब्बीस सते कितना होता है? सात छक बयालीस, सात दूनी चौदह, चार अट्ठारह, यानी एक सौ बेरासी बटा दस, दस में है, दस बटा में है तो इसको नहीं काटेंगे क्योंकि भाग देने में आसानी होगा। अब देखिए दस से भाग देंगे तो आ जाएगा एक दशमलव पड़ जाएगा एक अंक के पहले दाईं ओर से, यानी अठारह दशमलव दो सेंटीमीटर, क्योंकि सब सेंटीमीटर में है, तो इसका उत्तर हो जाएगा अठारह दशमलव दो सेंटीमीटर। तो ऊंचाई कितना आ गया? अठारह दशमलव दो सेंटीमीटर। तो लिखेंगे अतः, अतः बेलन, अतः बेलन की ऊंचाई अठारह दशमलव दो सेंटीमीटर। तो बेलन की ऊंचाई कितना हो जाएगा? अठारह दशमलव दो सेंटीमीटर। तो इस तरह से प्रश्न तेरह का ए हल कर लेंगे।